तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स क्या है। हमको बोल रखा है कि find the point on the curve four x square plus nine y square equals to one where the tangents are perpendicular to the line two y plus x equals to zero. तो चलो देखते हैं क्या होगा। तो ये बोल रखा है अपने को four x square plus nine y equals to one, इस पर पॉइंट निकालना है जो कि इस लाइन के perpendicular हो। कौन सी लाइन के, देखो two y plus x equals to zero. तो देखो इससे स्लोप मिल जाएगा अपने, क्यों, इससे परपेंड जो इस लाइन का स्लोप होगा उसका perpendicular अपना स्लोप होगा। तो इसका स्लोप क्या होगा, ऐसे लिख दो, देखो y इक्वल्स टू एक्स उधर जाएगा तो minus one by two x बन जाएगा, ठीक है। तो y equals to m x plus c से कंपेरिजन करें तो, तो देखो अपना स्लोप क्या आ गया इस लाइन का, माइनस वन बाई टू, क्योंकि अपने को अपने को चाहिए इसके perpendicular स्क्वायर, perpendicular को वो क्या कहते हैं स्लोप, तो m one into m two equals to minus one by two, तो अपने को रिक्वायर्ड है एम टू, ठीक है, वो सॉरी माइनस वन, तो अपना एम टू क्या हो जाएगा minus one upon m one. तो अपना एम टू देखो क्या आ गया, एम टू आ जाएगा माइनस वन अपॉन यहाँ आ जाएगा माइनस वन बाई टू, देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू पर चला जाएगा, अपना एम टू आ गया टू। तो अपने को जो d y by d x चाहिए वो चाहिए हमें टू, मतलब ये अपना आ गया। अब अपन चलो निकालते हैं पॉइंट्स क्या क्या होंगे, ठीक है। तो चलो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो यहाँ पे आ जाएगा अपना एट एक्स सिंपली, यहाँ पे आ जाएगा देखो नाइन वाई स्क्वायर है, ठीक है। तो नाइन ये पहले टू का वो होगा बाहर, मतलब आएगा बाहर तो टू नाइन से कितना हो जाएगा एटीन वाई, फिर वाई का differentiation d y by d x, और जैसा कि हम सब जानते हैं यहाँ आ जाएगा जीरो। अब क्योंकि d y by d x की वैल्यू अपन निकाल के बैठे हैं टू, तो टू यहाँ पे एट थर्टी सिक्स हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा वाई इक्वल्स टू जीरो। अब देखो इसमें से फोर कॉमन आ रहा है तो निकाल दो, टू एक्स आ जाएगा, यहाँ नाइन वाई आ जाएगा इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। अब देखो ये जो पॉइंट है ये एक्स कॉमा वाई, ये फिक्स पॉइंट की बात हो रही है एक्स कॉमा वाई, ठीक है। चाहे आप x one comma y one ले लो, अल्फा बीटा ले लो, ठीक है। तो यहाँ x one x y point है वो इसको भी वो कर रहा है क्या कहते हैं सेटिस्फाई, और इस जो इक्वेशन है ये वाली इक्वेशन इसको भी कर रहा है सेटिस्फाई। तो कुछ नहीं करते हैं, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालते हैं उसमें पुट कर देते हैं, ठीक है। तो देखो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी minus nine by two times of y, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा फोर, अपना एक्स स्क्वायर की जगह पे पुट करो कितना आ जाएगा minus nine by two square y का square plus nine y square equals to one, ठीक है। देखो इसमें से भी नाइन वाई स्क्वायर कॉमन आ रहा है, इसमें भी नाइन वाई स्क्वायर कॉमन आ रहा है, ले ले क्या कॉमन ले लेते हैं। चलो यहाँ से आ गया नाइन वाई स्क्वायर कॉमन, ठीक है। और यहाँ पे देखो क्या बच जाएगा, यहाँ बच जाएगा फोर। देखो नेगेटिव तो स्क्वायर के कारण चला ही जाएगा क्योंकि अपन ने एक नाइन निकाला क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर था तो एक नाइन तो यहाँ बच जाएगा फोर इंटू नाइन, और नीचे यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर बच जाएगा, ठीक है। और वाई का स्क्वायर यहाँ से अपन बाहर ले जा चुके हैं, यहाँ तो सिर्फ बचेगा वन और यहाँ बच जाएगा वन, ठीक है। ऐसे क्या होगा थोड़ा सॉल्विंग करने में ईजी पड़ता है और कोई तो उतना कोई वो नहीं है, ठीक है। फोर फोर जा फोर, नाइन प्लस वन कितना हो जाएगा टेन इक्वल्स टू वन। तो वाई स्क्वायर क्या आ गया अपना, वाई स्क्वायर आ गया अपना देखो वन बाय नाइन्टी, तो y की वैल्यू अपन यहाँ से क्या कह सकते हैं, देखो y की वैल्यू आ गई अपनी plus minus one by root ninety. अगर देखो नाइन इंटू टेन है, अगर आप नाइन को बाहर लोगे तो क्या बन जाएगा, plus minus one upon three root ten. तो ये आ गए अपने y की दो वैल्यू, तो x की दो वैल्यू आएंगी, यानी कि अपने पास ऐसे दो पॉइंट्स बनेंगे, ठीक है। अब चलो वो पुट कर देते हैं उन उस इक्वेशन में। इक्वेशन क्या थी, इक्वेशन थी four x square plus nine y square equals to one. इसमें अपन y की वैल्यू पुट कर देते हैं और x के निकाल लेते हैं, तो four x square plus nine y square क्या था, वाई स्क्वायर था अपना one by ninety, one by ninety equals to one. यहाँ आ जाएगा अपना नाइन, यहाँ टेन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा अपना फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ चला जाएगा देखो one minus one by ten हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा नाइन बाई टेन, और यहाँ पे आ जाएगा अपना x square equals to nine by forty. तो देखो एक्स की वैल्यू क्या क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आ जाएगी एक तो देखो प्लस माइनस, अब इसका रूट करोगे तो देखो थ्री और वहाँ पे नीचे से टू भी आ जाएगा बाहर, तो टू रूट टेन, तो ये दो वैल्यूज आ जाएंगे, ठीक है। तो अपना पहला पॉइंट क्या आ जाएगा, देखो पहला तो आ जाएगा अपने पास, देखो एक्स की दो वैल्यू आ रही है, एक तो three comma plus minus two three by two root ten और वाई की भी दो वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो देखा जाए तो अपने पास ऐसे चार पॉइंट्स हो गए, ठीक है। क्यों देखो एक बार दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव ले लो, three by two root ten, three by two root ten और एक और वाई अपना क्या आया था, अपना वाई आया है one by three root ten. एक तो ये पॉइंट आ गया, सेकंड पॉइंट कौन सा आ गया, एक नेगेटिव एक positive, one by three root ten, ठीक है। और सेकंड पॉइंट क्या, थर्ड पॉइंट क्या आ गया कि अब दूसरा negative three by two root ten minus one by three root ten, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट क्या आ गया अपने पास कि दोनों ही negative minus three two root ten और minus one by sorry sorry यहाँ आ जाएगा minus one by three root ten, ठीक है। तो ऐसे करके अपने पास चार पॉइंट आ गए, ठीक है। तो ये हो गया अपना आंसर।